बहुत ही बेतुकता है बहुत ही एक बचकानी हरकत और ऐसी हरकत जो मतलब एक नलायक ही कर सकता है इसको मैं क्या कहूं क्योंकि इनके जितना मू लगो अपने आपको ही हम नीचे गिराएंगे ये तो समझदार तो लोग हैं ने कि जिसके बारे में हम बात करें तो कामरान अकमल क्रिकेटर होने के नाते या फिर एक वैसी इनसानियत के तोर पर उसको यह समझ चाहिए कि किसी भी कौम के बारे में रिलिजिन के बारे में अब शब्द बोलने की जरूरत नहीं है और उसका मुजाक आड़ाने की जरूरत नहीं और पहले तो मैं कामरान अकमल को ये भी पूछना चाहूंगा कि तुम्हें सिखों की हिस्टरी पता है? सिखों कौन होते हैं? और सिखों ने क्या-क्या काम किये हैं आपकी कौम को बचाने के लिए, आपकी माताओं को, बहनों को, सब को बचाने के लिए तो यह जो आप बोलते हो कि 12 बजे 12 बज जाएंगे यह हो जाएंगे यह मजाक का मुद्धा नहीं है यह मुद्धा उन से पूछी हो जो आपके पुरवज थे कि 12 बजे सिक्ख हमला बोलते थे उन मुगलों के उपर और वहां से आपकी माताओं को और बेहनों को छुड़ा के लाते थे तो यह बकवास करनी बंद करें और अपने आप से काम रखी हमारे इसमें दखलमांदाजी मत करिये और ऐसा दुबारा टिपनी करनी कोशिश में मत करिये माफी मांग लिए अच्छी बात है कि बड़ी जल्दी समझ आगी और समयधारी इसी में है कि आपने माफी मांग लिए बट दुबारा कभी किसी भी सिक्ख या किसी भी रिलिजन को आप ठेस पोजाने कोशिश न करियो कि धर्म जो है ना सब के लिए अपना अपना धर्म ब जानते हों तो फिर ये सारे मसले जो है ना ये बहुत ऐसे मसले है कि किसी को भी बढ़काने की जरूरत नहीं है कहीं आग लगाने की जरूरत नहीं है तो सब धर्मों का जो है वो सन्मान करिये आप